Rahul Gandhi अपने राजनीतिक दौरे पे गुजरात आए थे। राहुल गांधी और संवेदना का कोई संबंध नहीं है, ना उनमें कभी संवेदना थी। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि मात्र राजनीतिक नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें जरूर से थोड़ी संवेदना जरूर से दी जाए। वो हर मुद्दे को झूठ एवं राजनीति से जोड़ने में माहिर है। यही राहुल गांधी जिनके साथियों के साथ, इंडी गठबंधन के साथ तमिलनाडु की सरकार चला रहे हैं। तमिलनाडु में जिस प्रकार से कई लोगों ने जहरी शराब के कारण अपना जीवन गुमाया है, क्या उनकी खबर पूछने राहुल गांधी कभी गए? उनके मुंह से एक शब्द आपने कभी तमिलनाडु के ये पीड़ित परिवार के लिए सुना? कल तमिलनाडु में जिस प्रकार से बसपा के नेता की हत्या की गई, क्या इनके लिए एक शब्द आपने सुना? बंगाल में इंडी गठबंधन की सरकार है, एक महिला को जाहिर रोड पे पीटा जाता है, ये दृश्य देख के आंखें नम हो जाती है। क्या उस महिला के लिए एक शब्द बोलते हुए राहुल गांधी को आपने सुना है? ये मात्र और मात्र झूठ एवं राजनीति, ये दोनों की ही उनकी यात्रा होती है। राहुल गांधी और संवेदना का ना कोई संबंध था, ना कोई संबंध हो। राहुल गांधी अपने राजनीतिक दौरे पे गुजरात आए थे। राहुल गांधी और संवेदना का कोई संबंध नहीं है, ना उनमें कभी संवेदना थी। और मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि मात्र राजनीतिक नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें जरूर से थोड़ी संवेदना जरूर से दी जाए। वो हर मुद्दे को झूठ एवं राजनीति से जोड़ने में माहिर है। यही राहुल गांधी जिनके साथियों के साथ, इंडी गठबंधन के साथ तमिलनाडु की सरकार चला रहे हैं। तमिलनाडु में जिस प्रकार से कई लोगों ने जहरी शराब के कारण अपना जीवन गुमाया है, क्या उनकी खबर पूछने राहुल गांधी कभी गए? उनके मुंह से एक शब्द आपने कभी तमिलनाडु के ये पीड़ित परिवार के लिए सुना? कल तमिलनाडु में जिस प्रकार से बसपा के नेता की हत्या की गई, क्या इनके लिए एक शब्द आपने सुना? बंगाल में इंडी गठबंधन की सरकार है, एक महिला को जाहिर रोड पे पीटा जाता है, ये दृश्य देख के आंखें नम हो जाती है। क्या उस महिला के लिए एक शब्द बोलते हुए राहुल गांधी को आपने सुना है? ये मात्र और मात्र झूठ एवं राजनीति, ये दोनों की ही उनकी यात्रा होती है। राहुल गांधी और संवेदना का ना कोई संबंध था, ना कोई संबंध हो।